Hello guys, welcome back to our channel. अभी हम लोग बात करने वाले हैं फ्रेंड्स, जो मध निषेध विभाग में जो 70 सपोर्ट स्टाफ की जो वैकेंसी निकली है और 21 दिसंबर को इसका नोटिफिकेशन पेपर के माध्यम से आया था, प्रभात खबर के माध्यम से, जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। और मैंने इस पे वीडियो भी बनाया था और उसी दिन मैंने ये स्पष्ट कर दिया था। सबसे बड़ी बात है कि उसी दिन मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे इसका बहाली कैसे होगा। अभी वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं हमारे चैनल पे जाके, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं कोशिश करूँगा डाल दूँ, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है। अभी मैं इसी वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ फ्रेंड्स। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आपने उत्तर प्रदेश पुलिस की वैकेंसी फॉर्म भरी थी और अच्छी पुस्तक की तलाश में है तो इन किताबों को आप प्रेफर कर सकते हैं।
अगर फ्रेंड्स आपने उत्तर प्रदेश कांस्टेबल पुलिस की वैकेंसी अप्लाई करी हुई है तो आप डेफिनेटली आपके लिए दो पुस्तकों को मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि जो अभी अभी मार्केट के अंदर सबसे बेहतरीन पुस्तकें आप इनको मान सकते हैं। पहला तो ये फ्रेंड्स चक्षु प्रकाशन का जो आप देख रहे हो, यहाँ पे आपको भर्ती परीक्षा 2022 के लिए नवीनतम पाठ्यक्रम के साथ इन लोगों ने आठ सौ पेपर, पच्चीस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न और दस प्रैक्टिस सेट के साथ ये पुस्तक उपलब्ध कराई है, जो कि आपको डेफिनेटली अदर किसी भी पुस्तक से जो मार्केट में अवेलेबल है उससे ज़रूर बेहतरीन है। और ये अपने आपके नज़दीकी किसी भी स्टोर से ख़रीद सकते हैं या फिर नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। यहाँ पे आपको सारा एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो यहाँ पे लोगों ने अवेलेबल करा दिया है और बिल्कुल अगर एरर फ्री यहाँ पे एक किताब है, यहाँ पे कोई बहुत ही नाम मात्र की यानी बिल्कुल ना के बराबर यहाँ पे एरर है। आप ये पुस्तक के अलावा एक और पुस्तक आपको दिखा दूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे चक्षु प्रकाशन की ये स्टडी गाइड है जिसमें आप अच्छे से स्टडी करके अपनी प्रैक्टिस को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स अब वर्दी दूर नहीं, यहाँ पे इनका टैग लाइन ही काफ़ी शानदार है और जब आप इसको स्टडी करेंगे तो आपको ये ऐसा एहसास भी हो जाएगा ज़रूर। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको तीन हज़ार बहुविकल्पीय प्रश्न के साथ पाँच सॉल्व पेपर और साथ में स्टडी गाइड इस पुस्तक के अंदर आपको मिल जाएगा। दोनों पुस्तक का फ्रेंड्स लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दिया हुआ है और ये पुस्तक मैंने खुद मंगा के देखी है, बिल्कुल अच्छी पुस्तक है। पूरा आपको लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम इस साइड अवेलेबल करा दिया गया है और साथ में जो यहाँ पे विषय सूची है एकदम तरीके से आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई गई हैं। तो डेफिनेटली अगर आपने फॉर्म फिलअप किया है तो जाइए और इसको मार्केट से परचेज़ करिए या फिर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वापस आ चुके हैं वैकेंसी डिटेल पे। मध निषेध विभाग में 70 सपोर्ट स्टाफ इसमें आता है फ्रेंड्स। इसमें फ्रेंड्स आता है मल्टीटास्किंग स्टाफ और डाटा एंट्री ऑपरेटर। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो सैलरी है वो 17,200 और डाटा एंट्री ऑपरेटर की 19,000, ठीक है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए क्या क्वालिफिकेशन डिमांडेड है यहाँ पे, तो ग्रेजुएशन या फिर ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए आपका, साथ में टाइपिंग स्पीड आपकी थर्टी वर्ड पर मिनट हिंदी या इंग्लिश होनी चाहिए, बस इतना यहाँ पे डिमांड किया हुआ है। और अगर मल्टीटास्किंग स्टाफ की बात करें तो आपका टेन प्लस टू होना चाहिए, साथ में आपको अच्छे बेसिक्स, नॉर्मल मैनर्स जो भी हैं, बात करने का तरीका, वो सारी चीज़ें होनी चाहिए। और कंप्यूटर टाइपिंग अगर आपका है तो एडवांटेज मिलेगा उन लोगों को, ठीक है। ये ये दोनों चीज़ क्लियर हो गई। दूसरी बात है फ्रेंड्स कि यहाँ पे कुछ जो भी मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आपके पास भी व्हाट्सअप के माध्यम से हो सकता है पहुँचा हो, बहुत लोगों के पास नहीं पहुँचा होगा।
तो इसको गलत तरीके से लेने से अच्छा है कि आप हमारी वीडियोस को अगर देख रहे हैं, हमारी वीडियो को जो मैं अभी बना रहा हूँ इसको आप अगर शेयर करते हैं लोगों में तो वो बच जाएंगे। अभी होगा क्या फ्रेंड्स, मैं सारी सिनेरियो आपको अभी क्लियर कर दूंगा ताकि कोई भी स्टूडेंट जो है, जो हमारे jobs wale bhaiya चैनल से जुड़े हुए हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं अदर कैंडिडेट्स को भी ये सारी जानकारी प्राप्त हो, तो आप हमारी वीडियो को शेयर करें, हमें बहुत अच्छा लगेगा। लाइक करेंगे तब हमें अच्छा लगेगा। जितने लोगों को मैं ये अवेयरनेस फैलेगी तो वो लोग भी सचेत हो जाएंगे। और कुछ भी प्रॉब्लम है आपको, अगर जेन्युइन सवाल है, देखिए बकवास सवाल के मैं रियली बता रहा हूँ, आंसर नहीं करता हूँ, ठीक है। वो अभी मेरा अपना ईगो है जो समझें आप लोग। मुझे अच्छा नहीं लगता है कि कोई ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जो जिसका कोई लॉजिक ही नहीं है। अभी कोई कुछ पूछता है कि ये वैकेंसी का कब ज्वाइनिंग हो जाएगा, तो ऐसा फ्रेंड्स जो डिपार्टमेंट है ना वही बता सकता है। डेफिनेटली अगर कोई भी चैनल पे कोई भी कुछ आके बक जाए बिना नोटिफिकेशन के, तो उसको आप समझिए कि ओनली व्यूज़ के लिए वो काम करता है। लेकिन हम ऐसा नहीं है, कुछ भी आपको कभी भी बरगलाने की कोशिश नहीं करते हैं, ठीक है। अभी अभी आपके सामने स्क्रीन पे फ्रेंड्स ये जो अखबार में आया था वो आप देख लीजिए। मद्य निषेध विभाग में संविदा पर रखे जाएंगे सत्तर सपोर्ट स्टाफ। तो ये वीडियो जब मैंने बनाई थी उसी समय मैंने क्लियर कर दिया था कि ये आउटसोर्सिंग के माध्यम से होगा। और ये जो फ्रेंड्स देखिए बेल्ट्रॉन के पास इसका टेंडर नहीं गया है। टेंडर किसके पास गया है उसके लिए ऑफिशियल लेटर जारी किया गया है, वो लेटर अभी डिस्कस करेंगे। और आप लोग भी चाहते हैं ये लेटर आप लोगों को तक पहुँचे और खुद से पढ़ें इसको, तो friends Telegram channel and Telegram group जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है वहाँ से जुड़ें, वहाँ हमने इसको डाल दिया है और नीचे लिंक दिया है वहाँ से भी आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहा गया था कि मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में सत्तर सपोर्ट स्टाफ की संविदा पर बहाली होगी। यह बहाली एजेंसी के माध्यम से की जाएगी, जिसके लिए चयन प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। जानकारी के मुताबिक सत्तर सपोर्ट स्टाफ में तीस डाटा एंट्री ऑपरेटर और तीस मल्टीटास्किंग स्टाफ जबकि दस स्टेनोग्राफर होंगे। इनकी नियुक्ति दो साल के लिए होगी। अधिकारियों के मुताबिक डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ग्रेजुएशन कर रहे या फिर C B S E I C S E से twelve twelve class pass student typing के साथ जिनको नॉलेज हो वो रखे जाएंगे। और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए बारहवीं पास और साथ में कंप्यूटर की जानकारी जिनको हो उनको रखा जाएगा, ठीक है। और जो सैलरी फ्रेंड्स है वो उन्नीस हज़ार और सत्रह हज़ार दो सौ है, ठीक है। उन्नीस हज़ार आपको बात करें तो डाटा एंट्री ऑपरेटर की और मल्टीटास्किंग स्टाफ की सत्रह हज़ार दो सौ सैलरी यहाँ पे बात कही गई थी। अभी किनका इसमें होगा वो अभी आपको वीडियो में क्लियर होगा, क्योंकि जिनका भी होगा ना उन्हीं का होगा फ्रेंड्स। जिस जिसने भी ये जो आउटसोर्सिंग एजेंसी सरकार ने हायर की है इस वैकेंसी को पूरा करने के लिए, उनसे संपर्क बना लिया, कैसे भी बना लिया, वो अब उनके ऊपर है कि वो उनको खोजें, पता करें, वो उनके ऊपर है, ठीक है। तो अभी हम लोग सीधा लेटर पे चलते हैं, इस लेटर में क्या कुछ कहा गया है। तो फ्रेंड्स लाइक्स करते रहिएगा साथ में, ताकि हमें ऐसे मोटिवेशन मिले और हम आपको डेली कुछ भी निकलता है ना सरकारी या फिर अच्छी कोई प्राइवेट वैकेंसी तो आपको अवेयर करते रहें, ताकि आप भी कभी अपने आप को नौकरी करते हुए देखें। और मैं मेरे हिसाब से मेरे तरफ से पूरी कोशिश होती है, बहुत सारी वैकेंसी रोज़ बताता हूँ, ठीक है। लेकिन आप अपने अंदर अगर सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं करेंगे, तैयारी नहीं करेंगे तो नौकरी नहीं होगी। सिंपल सी बात है, नौकरी सबको नहीं मिल जाती है। कुछ ना कुछ आपके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए। और अगर आप अच्छा करने का स्किल रखते हैं या फिर आपके पास काम करने का पहले से स्किल है या फिर अपने आप आप बिल्डअप कर सकते हैं कुछ करने के लिए, अपने आप को ट्रेंड कर सकते हैं पढ़ लिख के अच्छे से, तो आप प्राइवेट सेक्टर में आसानी से जा सकते हैं, ठीक है, ट्रेनिंग वगैरह लेके। तो उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है, जल्दी ही उसके बारे में भी हम लोग शुरू करेंगे। गवर्नमेंट में तो मैं देख लिया वीडियो बना के, बहुत कम ही नौकरी लोगों को होती है। अभी कोशिश करेंगे कि प्राइवेट सेक्टर में भी आप लोगों का नौकरी होना शुरू हो जाए, क्योंकि पॉसिबल तो नहीं है फ्रेंड्स, एक परसेंट ही नौकरी लगती है गवर्नमेंट jobs में। तो मेहनत तो आप लोग कर ही रहे हैं, और साथ में फ्रेंड्स जो लोग अप टू दूसरा काम भी करते हैं और उतना मेहनत नहीं कर पाते हैं, तो उनको ज़रूरी है कि वो कोई अच्छी प्राइवेट जॉब नौकरी भी करें, ठीक है। आप लोग अपने इंग्लिश पे एकदम पूरा इंप्रूवमेंट करते रहिए, इंग्लिश से दूर मत भागिए फ्रेंड्स, ठीक है। ये एक यूँ कहें कि इंटरनेशनल लैंग्वेज है, कहीं भी जाते हैं तो आपको वो बैरियर जो बीच में आता है ना, दो लोगों के बीच कम्युनिकेशन का, वो कभी नहीं आएगा अगर आप इंग्लिश जानते हैं तो। चाहे आप साउथ में चले जाएँ या फिर ये आउट ऑफ इंडिया चले जाएँ, तो बस यही एक माध्यम है जिससे आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, इवन आप इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। आप लोगों के लिए फ्रेंड्स मैंने एक वैकेंसी फिलअप किया था मैंने खुद ही, और उसका इंटरव्यू वगैरह दिया है, उसका सिलेक्शन लेटर भी आ गया है मेरे पास कि हाँ आप congratulation you have been selected. तो इसके बारे में भी आप लोग को बताएंगे कि हाँ क्या मैंने ज्वाइन करूँगा नहीं करूँगा, मुझे लगता नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग को सारा इन्फॉर्मेशन दूंगा ताकि आप लोगों का भी इसमें सिलेक्शन हो पाए। जैसा मैंने किया था वो सारे एक्सपीरियंस शेयर कर दूंगा, ताकि हो सकता है कि मेरे एक्सपीरियंस से कुछ लोग उसमें काम करने चले जाएं। पैकेज तो दस लाख का है। <laughs> ठीक है फ्रेंड्स, अभी आप देखते हैं कि यहाँ पे जो लेटर निकला था, ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपके स्क्रीन पे फ्रेंड्स जो लेटर दिख रहा है ये है मद्य निषेध उत्पाद विभाग, जो इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस को ये लेटर निकला था। यहाँ पे बताया है कि friends man power placement agency के माध्यम से निबंधन कार्यालय एवं मद्य निषेध कार्यालयों के डाटा एंट्री ऑपरेटर एवं M T S I T boys के लिए प्राप्ति के संबंध में, ठीक है। तो कौन सा एजेंसी यहाँ पे हायर किया गया है उससे पहले कुछ लिखा है वो पढ़ते हैं। निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि विभाग के सभी क्षेत्रीय कार्यालयों के लिए आवश्यकता अनुसार डाटा एंट्री ऑपरेटर एवं मल्टीटास्किंग स्टाफ या फिर IT boys की सेवा प्राप्ति प्राप्त किए जाने हेतु दो एजेंसियों यथा Sarvshri info system and solution तथा वैष्णवी हॉस्पिटल को निविदा के माध्यम से चयनित किया गया है। उक्त दोनों एजेंसियों को निम्न रूप से कर्मियों को उपलब्ध कराने हेतु प्रमंडल आवंटित किए जाते हैं, ठीक है। तो जो माँ वैष्णवी वाला है उसका तो साइट है अवेलेबल, ठीक है, उसके साइट पे आप लोग जाके देख सकते हैं, अगर वो वैकेंसी डालती है तो वहाँ से हो जाएगा। लेकिन ये बात है friends, Sarvshri Infotech info system and solution, इसके बारे में मुझे नहीं पता है। ये दोनों का एड्रेस दिया हुआ है, एक तो पटना की है, एक दरभंगा की है, ठीक है। एक फ्रेंड्स पटना, भागलपुर, मगध, सारण एवं पूर्णिया के लिए है ऊपर वाले का इन्फो सिस्टम का, और नीचे है वैष्णवी हॉस्पिटल। ये फ्रेंड्स तिरहुत प्रमंडल जो भी है, इस प्रमंडल में जो भी क्षेत्र आते हैं, साथ में दरभंगा और कोसी एवं मुंगेर के लिए है, ठीक है। तो ये लेटर आप लोग भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल से। चैनल से जुड़िएगा तो जो पहले के भी लेटर्स हैं वो भी अवेलेबल मिल जाएंगे, चैनल पे आप स्क्रॉल करके ऊपर जा सकते हैं। लेकिन ग्रुप में जुड़ेंगे तो फ्रेंड्स जो पुरानी चीज़ें हैं वो आपको मिलेंगी नहीं।
ग्रुप में भी जुड़ना आप लोग के लिए अच्छा है। जब भी हमें समय मिलेगा, समय का अभाव है तो हम चैट्स वगैरह सर्विस नहीं देते हैं और कुछ लोग परेशान हो जाते हैं। सबसे बड़ी चीज़ है कि अगर चैट्स ओपन कर दें, हर कोई उस पर हर सेकंड कुछ ना कुछ भेजना शुरू करेगा और डेफिनेटली बहुत ही ऐसे लोग हैं जो काम करते हैं वो परेशान हो जाएंगे। तो मैं उसको उचित नहीं समझता हूँ, लेकिन जब समय आएगा तो मैं उसमें भी इंफॉर्मेशन आप लोगों से बीच इंटर शेयरिंग करूँगा, यानी कि आप लोगों को जो भी पूछना है पूछ सकते हैं। आप आगे देखिए फ्रेंड्स, लिखा है कि अतः अनुरोध है कि उक्त एजेंसियों के माध्यम से आपके कार्यालय हेतु उपलब्ध कराए जा रहे डाटा एंट्री ऑपरेटर एवं मल्टीटास्किंग स्टाफ IT boys की सूची के अनुसार कार्य कार्यालय में कार्य करने की क्षमता एवं दक्षता की जांच कर आवश्यकता के अनुरूप चयनित कर विभाग को शीघ्र उपलब्ध कराएं ताकि अग्रतर कार्रवाई की जाए। तो ये तो फ्रेंड्स ये एजेंसीज हो गए, दो एजेंसी जिसको हायर किया गया है। पहला तो फ्रेंड्स सर्वश्री इन्फो सिस्टम एवं सॉल्यूशन और दूसरा मेसर्स वैष्णवी हॉस्पिटल। अभी होगा क्या फ्रेंड्स, अभी आ, सारा सिनेरियो को समझिएगा कि होना क्या है कि अभी ये लोग एक जो भी इनके थ्रू दलाल हैं या फिर जो भी हैं, इसी नोटिफिकेशंस जो मैंने आपको दिखाए हैं ये आपके व्हाट्सएप तक पहुंचाएंगे या आपके कोई फ्रेंड आपको भेजेगा और साथ में ये रहेगा कि हाँ ये आपका इसमें नौकरी करवा देंगे, नौकरी करवा देंगे, डेढ़ लाख लगेगा, दो लाख लगेगा, अपने अनुसार वो लोग अपना डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। ठीक, आगे क्या होगा फ्रेंड्स कि जो भी आपसे कांटेक्ट करता है, चाहे वो आपका कितना भी करीबी रिश्तेदार क्यों ना हो, क्योंकि वो भी इन्फ्लुएंस में आ चुका होता है उस दलाल के जो उसको कमीशन देने की बात करता है। मान के चलिए कोई दलाल ने बोला आपके कोई किसी भी रिलेटिव को कि आपके पास कोई कैंडिडेट है तो इतना पैसा लगेगा, डेढ़ लाख लगेगा, तो मैं उसका करवा दूंगा। और आपके जो भी रिलेटिव हैं, जान के पहचान के हैं, वो आपसे पास आते हैं, बोलते हैं कि ठीक है तुम्हारा मैं करवा दूंगा, दो लाख रुपए लगेगा। वो उसके इन्फ्लुएंस में है, ठीक है। जो अगला जो दलाल है वो उसकी बात पे भरोसा करके आपसे प्रॉमिस कर दिया कि आपकी नौकरी करवा देंगे। होगा क्या फ्रेंड्स कि जब इसका कुछ प्रोसेस के नाम पे आपसे बोला जाएगा कि हम लोग पटना जा रहे हैं आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने या फलां चिलाना कुछ भी कराने, किसी भी तरीके से वो आपसे कोशिश करेंगे कि पाँच से दस हज़ार रुपये वो निकाल लिए जाएँ। और वो पाँच से दस हज़ार रुपये ही अगर बहुत सारे कैंडिडेट से निकाल लेते हैं तो उनकी पॉकेट भारी हो जाएगी, बहुत बड़ा अमाउंट वो कमा लेंगे और जो हमारी वीडियो देख रहे होंगे वो इससे बच जाएंगे। डायरेक्ट आपका अगर कॉन्टैक्ट है इस कंपनी में, एजेंसी में, तो आप डेफिनेटली आपका सिलेक्शन का चांस ज़्यादा हो सकता है। या फिर वो लोग अगर अपने साइट पे निकालते हैं कि हाँ हम ले रहे हैं, हायरिंग ओपन की है, तो हो सकता है आप लोगों का, ठीक है। लेकिन आपको पता है इस बीच में कितने सारे दलाल एक्टिव हो जाते हैं, तो डेफिनेटली आपको इन सारी चीज़ों से बचना है और विशेष जानकारी के लिए आपको अपने चैनल jobs wale bhaiya पे बने रहना है। मैं बहुत सारी चीज़ें बता सकता था इसके बारे में, लेकिन सारी चीज़ें खुल के नहीं बता सकता हूँ क्योंकि ये पब्लिक प्लेटफॉर्म है, तुरंत मुझ पे एक्शन लिया जा सकता है कि आप बिना प्रूफिंग के ये वो कैसे कह रहे हैं। लेकिन ये फ्रेंड्स बहुत वेरी कॉमन चीज़ है, मेरी एक्सपीरियंस है इस लाइन में, आठ साल से मैं काम कर रहा हूँ, तो तभी मैं आप लोगों को सारी चीज़ें इतने अच्छे से क्लियर कर पाता हूँ, बता पाता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोगों का भी कर्तव्य बनता है कि हमें भी फ्रेंड्स थोड़ा सा लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए ताकि अच्छा लगे, और ऐसे ही डेली जॉब अपडेट्स के लिए फ्रेंड्स बने रहिए अपने चैनल jobs wale bhaiya पर। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए धन्यवाद।